कहानी की सुरुवात में हम सोरेन नाम की एक आउल को देखते हैं जो अपनी छोटी बेहन इगलेंटी की साथ गार्डियन्स ओफ गहूल की कहानियों के कैरेक्टर बनकर खेल रहे होते हैं तब ही उनका एक और भाई क्लड उनसे कहता है कि चलो अब चलकर सो जाएं क्योंकि उसे ये कहानिया बकवास लगती है तब उन लोगों के डैड वहां आते हैं और क्लड से कहते हैं कि ये कहानिया उनकी संस्क्रीती और इतिहास का एक हिस्सा है इनसे वो बहुत कुछ सीख सकत पर Κलichtet कहता है कि बार बार वो एक ही काहनी के बारे में सुनकर पक चुका है पर सोरेन और अगलेंटे को ये कहानिया बहुत पसंद थी वो दोनों उन काहनियों पे विलीव करते थे और वो समझते थे कि गार्डियन्स सच में होते है उनकी मौमन सब को अब सोने को कहती है सोरे निगलेंटी को बता रहा था कि अब तक की कहानी में गार्डियन्स प्योरवन से लड़ते हुए पिछ़ड रहे हैं कहीं वो हार ना जाए पर फिर लाइज ओफ कील नाम के एक आउल ने उन सैतानी आउल्स के लीडर को मां डाला और एक बर फिर से गार्डियन्स की जीत हुई एक बर फिर से आउल्सम्राज को आजादी मिल जाती है और वो गार्डियन्स अपने घर वापस लोटा है जिसका नाम गहूल था पर लोग कहते हैं कि सैतानों का लीडर अब भी जिन्दा है और वो अपनी टूटी हुई चोच को छुपाने के लिए मीटल का एक मास्क पहनता है पर तभी सोरेन को रोकते हुए कलड कहता है कि वो ये बकवास कहानी उसे सुनाना बंद करे क्यूंकि ऐसा कुछ भी रियल नहीं हुआ था उनके डैड ने उन्हें कहानिया सुना सुना कर उनका दिमाग खराब कर दिया है अगले दिन सोरेन और कलड को उसके डैड उडने की ट्रेनिंग दे रहे होते हैं कलड उड कर दिखाता है और अपने डैड से कहता है कि वो सबसे अच्छा उड सकता है पर उसके डैड उससे कहता है कि वो अपने पंको की आवाज को थोड़ा कम करे उसकी आवाज सुनकर सिकार भाग सकते हैं कुछ देर उनके डैड उन दोनों को उड़ने की ट्रेनिंग देते हैं, उसके बाद उने वहीं छोड़कर वो उनकी मॉम के साथ सिकार पे निकल जाते हैं, कलड और सोरेन वापस अपने घोसले में आ जाते हैं, जहां उनकी मेड मिसेस भी उसकी बहन इगलेंटे की देखबाल कर रही होती है, सोरेन एक बर फिर से कलड को उड़ने की प्रैक्टिस करने को कहता है, और वो अपने घोसले से बाहर आकर उड़ने की कोसिस करने लगते हैं, पर उन दोनों का बैलेंस बिगड़ने की वज़ा से वो वहां से नीचे गिर जाते हैं, वो दोनों बहुत डरने लगते हैं क्योंकि उन्हें उड़ना नहीं आता था और अब वो उपर अपने घोसले में भी नहीं जा सकते थे तभी अचानक से एक बड़ा सा रैट उन पर हमला करता है वो दोनों किसी तरह से एक दूसरे को बचाने की कोसिस करने लगते हैं तभी वहां कुछ आउल्स आते ह जो उन दोनों को अपने पंजो में उठा कर कहीं ले जाने लगते हैं सोरें देखता है वहां बहुत सारे आउल्स थे जो अपने अपने पंजो में कई सारे आउल्स को कहीं लेकर जा रहे होते हैं वहां उसे गिलफी नाम की एक आउल मिलती है जो उसे बताती है कि वो उसे डिजर्ट से उठा कर ले आए, वो सारे आउल्स को लेकर पहाडों की एक गुफा तक ले आते हैं, वो उन सबको अपना गुलाम बनाने वाले थे, और कुछ को अपने प्योर वन सेना में सामिल करने वाले थे, वहां का एक हेड आउल जिसका नाम ग्रिम्बल था, वो उन से कहता है कि आज से वो सब उनके राजा हाई टाइटोस की सेवा करेंगे, तब ही वहां हाई टाइटोस की पतनी नायरा आती है, वो सबसे कहती है कि कुछ दिन उन्हें उनकी घर की याद आएगी, उसके बाद उन सबको यहां की आदत हो जाएगी, पर तब ही गिल्फी और सोरेन उसका विरोध करते हैं, और कहते हैं कि उन्हें उनके घर वापस जाने दे, नायरा उन दोनों के पास आती है, और उन दोनों को सामान उठाने वाले कैटेगरी में डाल देती है, उसके बाद वो कलर्ड की तरफ बढ़ती है, वो उससे कहती है कि तुम अपने भाई की तरफ सामान उठाने का काम करना पसंद करोगे, या प्योर वन्स के बहादूर सिपाही बनना चाहोगे, कलर्ड उनकी सेना में सामिल होने के लिए मान जाता है, सोरेन और गिलफी को बाकी आउल्स के साथ कहीं और ले जाया जाता है, उन्हें अपना चेहरा चांद की तरफ करके सो जाने को कहा जाता है, गिलफी सोरेन से कहती है कि उन्हें नहीं सोना चाहिए, क्योंकि उसके रेगिस्तान में भी कई बार ऐसे ही आउल्स ठक कर सो जाते हैं पर जब वो उटते हैं तो वो पहले की तरह नहीं रहते वो भूल जाते हैं कि वो कौन है वो दोनों बाकी आउल्स की तरह सिर्फ सोने का नाटक करते हैं और अगले सुबा जब सारे आउल्स उटते हैं तो वो पूरी तरह से गुलाम बन चुके थे वो सब उनके इसारों पे चलने लगते हैं सोरेन और गिल्फी भी नाटक करते हुए उनके साथ जाने लगते हैं उन सब को वहां के प्लेट ओरियम में लाया जाता है वहां नायरा सिपाही बनने वाले आउल्स को उड़ने की ट्रेनिंग दे रही थी ताकि वो एक अच्छे सिपाही बन सके उन सारे गुलाम आउल्स को एक पैलेट दिया जाता है जिसमें से उन सब को एक मेटल फ्लेक्स ढूंड कर निकालना था जिसे वो एक जगा कलेक्ट कर रहे थे वो सोरेन को एक फ्लेक्स देते हैं और उसे बाकिके फ्लेक्स के पास रखने को भेजते हैं उन फ्लेक्स की पावर का सोरेन पे बुरा असर पड़ रहा था वहाँ कुछ बैट्स थे जिन पर इन फ्लेक्स की पावर का कोई असर नहीं था और वही बैट्स उन फ्लेक्स को अपने पास रख रहे थे ये सब देखकर सोरिन को एक बात तो पता चल चुकी थी कि ये लोग कुछ बहुत बुरा करने वाले हैं वो गिलफी से कहता है कि उन्हें जल्दी से यहां से बाहर निकलना होगा आगे हम हाई टाइट्स को एक आउल से बात करते हुए देखते हैं वो कह रहा था कि बहुत सारे फ्लेक्स के इकट्टा हो जाने के बाद वो लोग अपने दुस्मनों के लिए एक जाल बिचाएंगे और फिर उन सबको अपना गुलाम बना लेंगे इधर ग्रिम्बल नाम का एक आउल जब सोरेन को वहां से बाहर जाने की बात करते हुए सुनता है तो वो उन दोनों को अपने साथ ले आता है वो उने एक अलग जगा पे ले आता है वो उनसे कहता है कि वो उन्हें उड़ना सिखाएगा ग्रिम्बल उन्हें बताता है कि प्योर वंस ने उसके राज़ पर हमला किया था और उसके परिवार को अपने साथ ले गया और उसे कहा गया था कि जब तक वो उनके लिए काम करता रहेगा वो उसके परिवार को कुछ नहीं करेगा पर अब उसे लगता है कि वो उनका साथ देकर बहुत बड़ी गलती कर रहा है और वो उन्हें उड़ना से खाने लगता है इधर नायरा उन सिपाही बनने वाले सारे आउल्स का एक टेस्ट लेती है ताकि वो जान सके कि कौन उन में सबसे बेश्ट है उस टेस्ट में कलड सबसे आगे रहता है नायरा उसकी तारीफ करती है वो कलट से कहती है कि क्या तुमारा भाई सोरेन भी तुमारी तरह उड़ सकता है वो उसे अपने साथ लेकर सोरेन को समझाने जाती है कि वो भी उनके ग्रूप में सामिल हो जाए ग्रिमबल अभी भी सोरेन और गिलफी को उड़ना सिखा रहा होता है वो उनसे कहता है कि उन्हें अगर अपने घर जाना है तो उन्हें जल्दी से उनना सिखना होगा वो उन्हें बताता है कि उनका असली घर गाहूल है पर वहाँ तक पहुँचने के लिए उन्हें पहले होले मेर समुद्र के टापू पे जाना होगा वहाँ एक पूराना जंगल में गहूल ट्री है जहां सच्चे और इमंदार आउल्स रहते हैं और उन्हें गार्डियन्स कहा जाता है पर तभी वहाँ नायरा और कलड आते हैं ग्रिम्बल सोरेन से तुरंत वहाँ से भाग जाने को कहता है नायरा उसे रोकने के लिए जाती है पर ग्रिम्बल उसे उन तक पहुँचने से रोकता है सोरेन और गिलफी पाहल के किनारे तक पहुँच जाते हैं पर वो वहाँ से कूद कर उड़ने से डर रहे थे ग्रिम्बल तब तक नायरा को रोक के रखे हुए था वो कलट से भी सोरेन के साथ भाग जाने को कहता है पर वो उनके साथ जाने से मना कर देता है और तब तक नायरा भी ग्रिमबल के पंजों से छूट जाती है सोरेन और गिलफी वहाँ से कूद कर उड़ने लगते हैं नायरा उनका पीछा कर रही होती है ग्रिम बलब भी उसे रोकने की पूरी कोसिस कर रहा होता है पर बहुत जल नायरा उसे मार देती है वो दोनों एक पहाल के छोटे से दरार से होकर भाग जाते हैं सोरेन और गिलपी अब आजाद हो चुके थे वो दोनों बहुत खुशते क्योंकि अब वो उड़ सकते थे वो दोनों वहाँ से गाहूल की तरफ निकल जाते हैं इधर नायरा कलर्ड से कह रही होती है कि उसके पास आज भागने का अच्छा मौका था पर फिर भी वो उनके साथ नहीं गया वो जरूर प्योर वन्स का एक महान सिपाही बनेगा वो उससे कहती है कि वो उसके सिपाही बनने में उसकी मदद करेगी पर उसके बदले में वो उससे क्या दे सकता है क्योंकि उसका भाई तो वहाँ से भाग गया कलेट कहता है कि उसकी एक बहन है वो बहुत बादूर है, वो जरूर उनकी सेना में सामिल होकर एक महान सिपाई बनेगी, नैरे उसकी बहन को उसके पास लेकर आने को कहती है, सोरेन और गिल्फी उड़ते उड़ते थक चुके थे, उन्हें रास्ते में डिगर नाम का एक आउल मिलता है, गिल्फी उससे कहती ह वो कहती है कि उसने उन दोनों को हर जगा डूंडा, सोरेन टुलाइट को बताता है कि ये उसकी मेड मिसेस पी है, और इसे वो लोग खा नहीं सकते, वो उसे बताता है कि वो लोग गार्डियन्स की खोज में जा रहे हैं, ताकि वो उन्हें प्योर वन्स के प्लान के बारे म पहुंच चुके थे, वहाँ उन्हें इकिड्ना नाम का एक पॉर्क्यूपाइन मिलता है, जो उनसे कहता है कि उसे पहले से ही पता था उनके बारे में, कि वो लोग आने वाले हैं, वो उन्हें सितारों का पीछा करने को कहता है, जिनका पीछा करते हुए वो गार्डियन्स तक पहुंच सकते हैं, वो सब अपने सफर पे निकल जाते हैं, और लगतार उस दिसा में उड़ने लगते हैं, कुछ दिर बाद वो घने कोहरे में फस जाते हैं, उन्हें उड़ने में परिशानी हो रही थी, और तभी डिगर के पंक जम जाते हैं, वो गिरने लगता है, सो सोरेन गार्डियन किंग को सारी बात बताता है कि कैसे प्योरवन सारे आउल्स को गुलाम मना कर अपनी सेना तयार कर रहा है और वो बहुत जल्द गहूल पे हमला करने वाले हैं। वो लोग प्योरवन्स हैं और वो सबसे ताकतवर हैं और इस दुनिया में हमेशा ताकतवर ही राज करते हैं। उसे यहां ठीक नहीं लग रहा है पर कलड उसे सुला कर बाकी आउल्स के साथ उनका गुलाम बना दिता है। गार्डियन्स का एक काउल सोरिन को उढ़ने का सही अंदाज बताता है। वो उसे हावा को महसूस कने को कहता है और उसके बहाओ के साथ उसे उढ़ने की कोसिस कने को कहता है। सोरेन को उसकी बाते समझ आ रही थी वो हवा के बहाओ के साथ उड़ने लगता है और उसमें वो इतना खो जाता है कि वो पानी में गिनने वाला होता है पर सही समय पे वो गार्डियन उसे बचा लेता है उसके बाद वो गार्डियन उसे लेकर अपने घर आ जाता है एलमेर अपने सिपाईयों के साथ प्योर वन्स के इलाके तक पहुंच चुका था वो सब छुपते हुए कुछ सिपाई पे हमला करते हैं पर ये सब उन्हें फसाने के लिए एक ट्रैप था वो सब पकड़े जाते हैं इधर सोरेन उस गार्डियन के साथ उसके घर में था वहाँ उसका साइन देखकर उसे पता चलता है कि वो गार्डियन लाइज ओफ कील है जो उसका सबसे फेवरेट गार्डियन था सोरेन उससे पूछता है कि उन्होंने अपना नाम क्यों छुपा कर रखा हुआ है तब वो कहता है कि लडाई हमेशा अपने साथ तबाही लाती है उस लडाई में उसने अपना बहुत कुछ खोया इसलिए तब से वो लडाई छोड़कर एक लेखक बन गया और तब ही एलेमोर वहाँ वापस आ जाता है वो अपने साथ दो घायल आउल को भी लेकर आये था सोरेन जाकर देखता है वहाँ उसकी बहन इगलेंटे थी जो कि अब पूरी तरह से गुलाम बन चुकी थी वहाँ के डॉक्टर उसे ठीक करने के लिए अपने साथ लेकर चले जाते हैं एलेमेर सब को बताता है कि सोरेन की बात बिलकुल सही थी वहाँ बहुत से प्यूर वंस हमला करने की तयारी कर रहे हैं गार्डियन्स केंग सब को लड़ाई के लिए तयार होने को कहता है क्योंकि वो लोग उन पे हमला करने जाएंगे सोरेन लीज से कहता है कि वो भी उसके साथ आना चाता है पर वो उससे कहता है कि वो यहीं रहकर अपने बहन का अच्छे से देख बाल करे और सारे गार्डियन्स की फूर्स प्योर वन्स पे हमला करने के लिए निकल जाते हैं सोरेन वहीं अपनी बहन के पास ही रुखता है वो गार्डियन्स वहाँ पहुँचकर एक एक करके सारे टाइटोस को मानने लगते हैं और इधर एक लेंटे को तब तक होस आजाता है वो सोरेन्स से कहती है कि कलड ने ही उसे वहाँ गुलाम बनाया था और उसी ने उसे ऐलेमेर को यहाँ लाने के लिए दिया था सोरेन्स समझ जाता है कि ऐलेमेर भी उनके साथ मिला हुआ है और ये सब गार्डियन्स को फसाने का उनका प्लैन है वो तो न तुने बचाने के लिए वहाँ से निकल जाता है उसके साथ गिलफी डिगर और ट्वैलाइड भी थे इधर सारे गार्डियन को वो उस मेटल फ्लेक्स की मदद से कैद कर लेते हैं क्योंकि वो सारे फ्लेक्स की पाउर को जھیल नहीं पा रहे थे नाइरा वहाँ के सारे बैट्स को उने माने के लिए बेज़ती है क्योंकि उन बैट्स पे उस फ्लेक्स का कोई असर नहीं होता था और उसके बाद हाइट आइटोस धोके से ऐलमेर को भी मार देता है सोरेन भी अब तक वहाँ पहुँच गया था पर वो चाकर भी कुछ नहीं कर सकता था तभी उसे पास के जंगल में लगी हुई आग दिखाई देती है और उसे एक आइडिया आता है वो वहाँ के लैंब को अपने पंजों में ले लेता है और वहाँ जल रही आग में कूच जाता है और उस लैंब को आग के बीच में से जला कर बाहर आता है और उस जलते हुए लैंब को उस मेटल फ्लेक्स में डाल देता है जिसकी वज़ा से वो बंद हो जाता है और सारे गाडियन्स आजाद हो जाते हैं वो सब मिलकर प्योरवन से लड़ने लगते हैं, वो सारे गाडियन्स उन पर भारी पढ़ रहे थे, तब ही सोरेन देखता है कि कलड भी लड़ने आ रहा है, वो उसे रोकने जाता है, पर कलड उस पे हमला कर देता है, और उसे जंगल की आग की तरफ फेक देता है, सोरेन उसे खुद अपने हाथों से ही आग में गिर कर मारा जाता है। सोरेन अपनी तरफ से आखरी वक्त तक उसे बचाने की कोसिस करता है। पर वो उसे बचा नहीं पाता है। इधर लीज ओफ किल्स सिधा हाई टैटोस के पास पहुंचता है। और उसे लड़ने लगता है। लीज उसे एक बचाने नायरा भी आ जाती है। और वो दोनों मिलकर लाइस पे भारी पढ़ रहे थे। टैटोस उसे माने ही वाला होता है कि सोरेन अपने साथ एक जलती हुई लकडी लेकर आता है और उसे बचा लेता है। टैटोस सोरेन को माने के लिए उसकी योड जपटता है पर उस जलती हुई लकडी के मदद से सोरेन उसे मार देता है। ये देखकर नायरा अपने बचे हुए सिपाईयों के लेकर वहाँ से भाग जाती है और एक पर फिर से गार्डियन्स की जीत होती है। उसके बाद सारे गार्डियन्स लॉट कर गहूल आ जाते हैं। सोरेन के मॉम डैट भी वहाँ पहुंच चुके थे। उन्हें सोरेन की बहादुरी पे बहुत नाज था। सोरेन को भी एक गार्डियन बना दिया जाता है। परंत में सोरेन कहता है कि लडाई खत्म होने के बाद नाईरा भाग गई और उसके भाई कलड का भी कुछ पता नहीं जला। और इसे के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। तो वीडियो अगर अच्छे लगयो तो प्लीज डू लाइक और शेयर दा वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रिस दाट बिल इकन।